नमस्कार दोस्तों आप सभी का Steady Quiz with निर्मला यूटूब चनल पर स्वागते हैं हम आज करेंगी 8 मार्च MPTate का पेपर जो की 1st shift का है डेली 2 shift में पेपर हो रहे हैं 1st और 2nd shift तो यहाँ पर हम 1st shift का पेपर सॉलो करने वाले हैं यानि कि आप प्रश्ण देखी यहाँ पर कि किस तरीके से परिक्षा में प्रश्ण आ रहे हैं जिस किसी का exam अभी बाकी है उनको इन प्रश्णों के आधार पर अनुमान लगाना है कि किस जगह से प्रश्ण लिये जा रहे हैं तो यहाँ पर हमारा पहला प्रशने कि निगमन विदी है तो निगमन विदी एक नियम से उधारण की विदी है यानि नियम से उधारण की और ही निगमन विदी है अब अगला प्रशना आ सकता है कि आगमन विदी तो आगमन विदी इसका उल्टा होता है यानि कि उधारण से नियम की ओर हमारा दूसरा प्रूशनी प्रती भावन चात्र की बुद्धी लब्दी होती है तो प्रती भावन चात्र की बुद्धी लब्दी होती है 140 से उपर और ये किस ने बताई थी? ये बताई थी टर्मन ने काल एक प्रशना आया था कि बुद्धी लब्दी किसके द्वारा बताई गई है तो टर्मन वहाँ पर आंसर था और आज पूछा गया है कि प्रतिबावन चात्र की बुद्धी लब्दी कितनी होती है तो आपको टर्मन से रिलेटेट सारी बुद्धी लब्दी यानि ओसत नेमन मध्यम सभी पता होनी चाहिए अगला प्रशने हमारा एक शिक्षी का अपनी प्रात्मिक कक्षा में प्रभावी अधिगम को केसे बढ़ा सकती है तो राइट आंसर था विचे वस्तु को विध्या प्रशने समस्य समाधान का प्रथम चरण है तो समस्य समाधान का प्रथम चरण होता है समस्य के प्रती चात्र को जागरूप करना तो यहाँ पर राइट आंसर था कि समस्य के प्रती जागरूपता नेक्स्ट है जो देखने में प्रिय लगता हो वाक्यांश के लिए एक नेक्स्ट गणित सब्विता और संस्कृति का दरपण है किसका कथन है यहाँ पर कथन दिया गया था और पूछा गया था कि यह किसका कथन है गणित सब्विता और संस्कृति का दरपण है यह कथन था हाग बेन का phenेट, भारती वन प्रभंदन संस्थान, कहां इसती थे, राइट अंसर था भोपाल, नेच्ट इसक्षा के किंडर्ण गार्दन पद्दती का प्रतिबादन किया, यानि किंडर्ण गार्दन पद्दती किसके द्वारा दिगई है, राइट आंसर था फ्रोबेल, फ्रोबेल के द्वारा दी गई है आपको सारे सिद्धान पता होने चाहिए जितनी भी पद्धती है वो पता होने चाहिए क्योंकि यहां से प्रश्ण पूछे जा रहे है नेक्स्ट ए विद्ध्यार्तियों को विद्ध्याले में खेलना क्यों उचीते यानि विद्ध्यार्तियों का विद्ध्याले में खेलना क्यों उचीते तो राइट आंसर था यह सैयोग एवं शारीक संतुलन का विकास करेगा नेक्स्ट न्यून्तम पर्यावरन प्रदूशन उत्पन करता है यानि कौन सी गेस न्यून्तम पर्यावरन प्रदूशन उत्पन करती है तो राइट आंसर था हाइड्रोजन नेक्स्ट है गणिती गणना समंदी समस्या कहलाती है यानि गणिती गणना समंदी जो समस्या है क्या कहलाती है तो राइट आंसर था डिस केलकुलिया जैसे डिक्सलेक्सिया होता है तो यहाँ पर डिस केलकुलिया इसका आंसर था आपको अधिगम की विकार सभी पता होने च ग्यान का प्रथम सोपान होता है समवेदना नेक्स्ट ए कौन से विज्ञानिक मनोविशलेशन वात से संबंदी थे तो राइट आंसर था सीगमंट फ्रायर्ड नेक्स्ट अंतर दस्टी द्वारा सीखने की सिध्धात में कोहलर ने प्रियोग किया था तो किस पर किया था रा अनौपचारिक शिक्ष्या का साधने अपचारिक शिक्ष्या में इस्कूल कॉलेज विश्व इध्याले आते हैं और अनौपचारिक शिक्ष्या में समाज परिवार आते हैं अगला प्रश्टे डव्यू डव्यू एफ का प्रतिक है तो राइट आंसर था जाइंट पांड तो यह कथा ने, ब्लूम ने त्री मुखी प्रक्रिया बताई है, मुल्यांकन की, नेट्स दी, जिवन दर्षन का निर्मान किस अवस्ता की विशेश्ता है, तो यह किश्वरावस्ता है, राइट अंसर था किश्वरावस्ता, नेक्स्ट ए राष्टी पार्थी चरिया की रूपरे का NCF 2005 के अनुसार शिक्षक की भुमी का है कैसी भुमी का है तो सुवीदा दाता की भुमी का है लकडी की घर मुख्य तक किस राज्ज में बनाये जाते हैं या किन राज्जों में लकडी के घर बनाये जाते ही तो राइट आंसर हमारा होगा असम मेघालाय मनेपूर और त्रीपूरा next day सतसई में कौन सा समास ही तो सतसई में द्वीगू समास होगा next day क्योंकि आगे जो शब्दे वो क्या है संख्यावाची है संख्यावाची जितने भी शब्द होते हैं वो द्वीगू समास में आते हैं आगे 23 हमारा प्रशने अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन कहलाता है तो अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही सीखना है तो राइट आंसर था सीखना मरीची किसका परियाईवाची है तो कीरण का परियाईवाची है मरीची कक्षा में जो विद्ध्यार्थी पूछते हैं उन्हें लगातार प्रश्ण पूछने के लिए क्या करना चाहिए प्रुसाहित करना चाहिए 26 पंजाबी भाषा की लिपी है पंजाबी भाषा की गुरु मुखी लिपी है नेक्स ते लाल चीटी की चटनी किस राज़ से सम्मण दीते हैं तो ये 36 गड़ से सम्मण दीते हैं 36 गड़ मध्य प्रदेश से ही अलग हुआ है यानि मध्य प्रदेश का ही एक भागे तो यहाँ पर लाल चीटी की चटनी प्रसिद्ध है अगला प्रशने मानस वन्य जीव अभ्यारण किस राज़ में इस्तिते हैं तो मानस वन्य जीव अभ्यारण असम में इस्तिते हैं नेक्स ते नेसरगी का विलोम शब्द है राइट आंसर था क्रित्रिम सम्मंदित प्रश्ण कल भी हमने देखा था और आज भी से पुछा गया है हो सकता है आगे भी पूछा जाए तो आपको DRD-2O से संबंदित सारे प्रश्णों को अच्छे से पड़ लेना है तो DRD-2O जो दीव से वो मनाया जाता है एक जन्वरी को शिक्षा क्या है शिक्षा जीवन परियंत चलने वाली एक प्रक्रिया है next day मदू मक्की का पालन का सही समय है अक्टूबर से दिसंबर यानि मदू मक्की का पालन सर्दियों में ही किया जाता है तो right answer ता October से December अगर रीतु रीतु अगर पूछा जाता तो शीत रीतु हो जाता next day प्रत्यक्ष में कौन सा उपसर गे तो प्रत्यक्ष में प्रति उपसर गे अगर हम इसका संदी विच्चेत करें तो प्रत्यधन अक्ष तहां पर हो जाएगा प्रत्यक्ष नेक्स्ट ये बुद्धी एवं सिजनात्मकता में किस प्रकार का संबन पाया गया है तो धनात्मक संबन होता है गेवं का तस्तम पूछा गया है तो गोधुम होता है नायन में संदी आयादी संदी है तो राइट आंसर था आयादी गिलहरी एक जीव है, कैसा जीव है, एक इस्तंदारी जीव है दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं, अगर आपने चैनल अभी तक सस्क्राइब नहीं किया हैं, तो सस्क्राइब कर लिजीए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लिजीए, ठाकि आने वाली वीडियो आपको मिले, आप उसे तुरंत देखें, साथ में अपने दोस्तों को कर दें, कमेंट सक्च में जरूर बताएं, आपको वीडियो केसी लगी, चलिए हम देखते हैं, हमारा अगला प्रश्ण, पुन्रा वर्ति का सिद्दान किस ने दिया, तो आपको मैं अभी जस्ट बोला था, कि आप जितने भी सिद्दान थे साइकोलोजी में, उनको संग्रा करने की प्रवति बालक की किस अवस्ता की विशिचता है, संग्रा करने की प्रवति, तो ये बाल्य अवस्ता में होती है, कल प्रशन आया था, संचय काल, संचय काल भी बाल्य अवस्ता कोई खा जाता है, नेक्स्ट ए, खेल विदी की प्रवर्तक, तो खेल विदी क प्रवर्त के कॉल्ड वेल कुक कल पुछा गया था खिलोनों की आयू यहां पर खेल विदी पूछ लिया गया है इसने सीमिलर ही प्रश्ण पूछे जा रहे हैं अगला प्रश्ण एपी को आंदोलन किस राज़ से संबन देते तो यह करनाटक से संबन देते जैसे नेक्स पू प्रश्ण के विशेष्टा नेक्स टी शिक्षा के संदर्व में समाजी करन से तात्परी है तो हमारा अंसर होगा सामजिक वातावरण में अनुकुलन और समायोजन तो टोटल हमने यहां पर लगबग 46 प्रश्ण करें हैं जो कि बहुत ही इंपोर्टेंट है जो रीट की त झाल